अधिया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में मेरा शॉक्त आज हम रेड्यू करेंगे मैंफ्रोटो का मिनी ट्राइपोड यह मिनी ट्राइपोड जमुजे डियुग रहा कुछ इस तरह की पैकिंग में था इस मेनि प्राइबोड की बैक साथ की पेकिंग के अगर बात करें तो इस पर इसके पारीपोड की निए प्राइबोड की कमपैटिबिटी यह द्राइबोड कमपैटिबल है एक कमपैक कैमरा से, एक डीसलर विद किट लेंस यह पर स्मार्टफोर क्लैप के साथ आकर हम इसके फ्रंटफाइब पैकिंग के बात करें तो इस पर दिख जाती है हमें कुछ इंडिजिए जो हमें पताती है इसका बोल एट 360 की नोडेशन है और इसको लॉग किया साथा है किसी भी पोजिशन के तो आईए समय ना वेश्ट करते हो है सिरी चलते है इस पैकिंग क जो कि एक कार्डबोर्ड के आसपास अच्छी तरीके से रैप्ड है अगर पैंफलेट को गौर से देखा जाए तो वो कुछ इस तरी से दिखाई देता है कि अच्रमट को कि i77 म हमें धिक जाती है कुछ इमेज जो हमें श्राह को यूज दिखा झ हाती हिक of तक टेता देम कमपैटिपलेटर में दिखाई डिते है में वहर does are products और तोसरे साइट पे पेज जपूटे तो हमें यहां पर मिलाते है कुछ इंस्ट्रक्शनस प्रड़क्ट हाथ में लेने के बाद बहुत ही प्रीमियम फील होता है, इसका प्लास्टिक बहुत ही अच्छी पॉलिटी का है, और इसका बॉल हेड प्रॉपरली वर्ट कर रहा है मैं आपको इसके लेक्स कोल के दिखा देता हूँ हाँ दोस्तों मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये ट्राइपट मैंने अपने योज के लिए खरीदा है और मैं इसको रिव्यू कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ये कोई स्पांसर वीडियो नहीं है ये इसके तीनो साइट का लग, एक लग पर आपको मैं फोटो का प्रेंडिंग देखने को मिल जाती है और ये नॉब दिया है अपने बाल हेट को सेट करने के लिए, किसी भी डारेक्शन में सेट करके अगर आप नॉब छोड़ते हैं तो वो उसी डारेक्शन में रुख ज मैं अपने व्लोगिंग करने के लिए या फिर रिकॉर्डिंग करने के लिए कैनन कैमरे का इस्तमाल करता हूँ, विद किट लेंस एंड गोया MM1 माइट का, कैनन EOS 550D कैमरे का मॉडल है, जो कि वेट में अच्छा का सा हैवी है, आईए अब इस ट्राइपोड को कैमरे के अच्छी तरीके से बेट हो गया है, और हमारा वाट व्लोगिंग सेटप कुछ इस तरीकी का दिखाई देता है, देखने में काफी अच्छा लग रहा है अब ग्रेप भी काफी अच्छी मिल रही है, लॉंग टाइम यूज के लिए काफी अच्छा प्रड़क लग रहा है पीनों लेक्स कोलने के बाद, एंग्रिप भी बहुत अच्छी है, लेक्स बंद करने के बाद, आएए आप एक बार इसका बॉल हेड टेस्क भी कर लेते हैं, कि वो कैमरे का लोड ले सकता है या नहीं, इसके लिए मैं अपने रिकॉर्डिंग कैमरा साइट पर रख देता हूँ, अब मैं अपने SLR को रिक्दम पीछे की तरफ मुफ करने वाला हूँ, इस समय मेरा SLR रिक्दम पीछे की तरफ इंक्लाइन है, कापी स्टेटिक है, किदर से भी वो हिल नहीं रहा है और कोई गिरने के चांज नहीं है, अब मैं इसको आगे की तरफ मुफ कर रहा हूँ, नहीं, आगे की तरफ मुफ करने के बाद कैमरा नीचे की तरफ लिर जाता है, क्यूंकि उस कैमरे का वेड काफी जादा है, मुझे प्रोड़क काफी अच्छा लगा है अपने रेट के सबसे, यह एक अच्छा खासा सेट अप है जो इसने फोल्ड करके रखा है, मेरी तरफ से यह ट्राइपॉड के लिए थम्स अप है, यह मेरी सारी उमीदों पे खरा उतरा है, यह ट्राइपॉड मैंने Amazon से लिए था करीब 1290 रुपय में, इसका लिंक में डिस्क्रिप्शॉक्स में डाल दूपा, और हाँ दोस्तों, कमेंट सेक्शन वे यह जरूर पते हैं कि आपको इस ट्राइपॉड का रिव्यू कैसा लगा, और प्लीज़ तूप्सक्रिब तो चैनल पूर में सच विडियोस, थायँ और वे एफ गुट देए।